Important theorems of set. अगर A intersection B जो होता है, A intersection B हमने निकाला A और B का इंटरसेक्शन, तो वो सबसेट होता है A का और वो B का भी सबसेट होता है। मान लो A जो है वो है वन टू थ्री फोर और B जो है वो है थ्री फोर फाइव। तो हमने A intersection जो B निकाला वो क्या आया, जो दोनों में कॉमन हो, थ्री फोर इसमें भी थ्री फोर इसमें भी है, वो आया थ्री एंड फोर। अब ये थ्री फोर एलिमेंट ए में भी आते हैं, थ्री फोर एलिमेंट बी में भी आते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ए बी है ये सबसेट है ए का, या कह सकते हैं ए इंटरसेक्शन बी जो है वो सबसेट है बी का, क्योंकि दोनों में ही इसके एलिमेंट आते हैं, तो दोनों के ही ये सबसेट ए का भी होगा और ये सबसेट बी का भी होगा। ये थी आपकी first theorem. A minus B is equal to A intersection B complement. A और बी का जो डिफरेंस होता है वो होता है ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट के इक्वल। थर्ड थ्योरम क्या है कि ए और बी का डिफरेंस और उसका यूनियन बी के साथ, तो ये आएगा ए यूनियन बी, क्योंकि इसमें सिर्फ वही एलिमेंट बचे, ए माइनस बी अगर हम करेंगे तो वही एलिमेंट बचे जो बी के अंदर नहीं है। ए है one two three four, B है थ्री फोर फाइव, तो हमने ए माइनस बी किया, ए में से बी के एलिमेंट को माइनस कर दिया, थ्री फोर दोनों में कॉमन थे तो थ्री फोर हटा दिया, तो वन टू बचा ए के अंदर, ए में से बी को निकाल दिया। फिर यूनियन किया बी के साथ, बी के साथ जब इसका यूनियन करेंगे तो वन टू इसमें ऐड हो जाएंगे बी में, वन टू तो है ही, थ्री फोर फाइव और ऐड हो जाएंगे। अब ध्यान दो, जो वन टू वही एलिमेंट थे जो इसमें नहीं थे, ये थे, और ये हमने फिर वापस यूनियन करके इसमें डाल दिए, तो यही चीज़ आ गई। ए यूनियन बी भी यही आएगा, ए यूनियन बी करेंगे तो क्या आएगा, जो दोनों कॉमन होते हैं, हमने क्या कहा डबल तो हम नहीं ले सकते, एक बार ही लेते हैं। वन टू लिया, थ्री एंड फोर दोनों में है तो एक बार ही हम थ्री फोर लेंगे और फाइव सेम आया, तो ये चीज़ थी। ऐसे ही a minus B यानी a और b का डिफरेंस और उसका इंटरसेक्शन b के साथ, वो आएगा फाइव। A minus B हमने किया वो आया वन टू, इसका इंटरसेक्शन किया इसके साथ। अब जो वन टू बचा, हमने इसमें से b को तो ऑलरेडी माइनस कर दिया, b के एलिमेंट तो सारे निकाल दिए, तो इसके अंदर जो बचा वो b का तो एक भी एलिमेंट नहीं बचा। A के अंदर अभी जो a minus B है इसके अंदर b का कोई भी एलिमेंट नहीं है, कोई भी एलिमेंट नहीं है, तो अपने आप ऑब्वियस सी बात है फाइव आएगा। इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाइव आएगा।
ए और बी का डिफरेंस यूनियन विद बी और ए का डिफरेंस, हमने ए और बी का डिफरेंस निकाला, अब निकालते हैं बी और ए का डिफरेंस। बी और ए का डिफरेंस क्या आ जाएगा कि अब बी में से ए के एलिमेंट माइनस करने हैं। बी में क्या क्या था, थ्री फोर फाइव, तो थ्री फोर थे तो थ्री फोर को माइनस कर दिया, बचा क्या फाइव, इसके अंदर सिर्फ फाइव बचा। अब इनका यूनियन, इनका यूनियन यूनियन क्या आया वन टू एंड फाइव, इनका दोनों का दोनों का जो यूनियन आया वो ये आया वन टू फाइव। अब A union B minus A intersection B वो भी सेम आएगा, आप सोल्व करके देखना आपको पता चल जाएगा सेम आएगा। यदि ए सबसेट है बी का, अब हम बात कर रहे हैं कंडीशन की, या तो ये हो तो ये होगा और ये है तो ये होगा। इन डबल एरो का मतलब क्या है कि अगर ये कंडीशन है तो ये होगा और ये कंडीशन है तो ये होगा। यानी ए सबसेट है अगर बी का तो बी कॉम्प्लीमेंट सबसेट होगा ए कॉम्प्लीमेंट का, या ऐसे दिया हुआ है कि बी कॉम्प्लीमेंट सबसेट है ए कॉम्प्लीमेंट का तो ए सबसेट होगा बी का। ए माइनस बी यानी ए और बी का डिफरेंस यदि ए है, ए और बी का डिफरेंस यदि ए है यानी ए के सारे एलिमेंट है, तो इसका मतलब क्या हुआ, बी में उसका कोई कॉमन एलिमेंट था ही नहीं कि उसका एलिमेंट तो कम ही नहीं हुआ। भाई ए के अंदर से हमने बी को निकालना है, अब बी का कोई नहीं है तभी तो ए बचेगा, बी का होता तो ये ए थोड़ी बचता। तो जब ए का है ही नहीं तो ए इंटरसेक्शन बी जो आएगा वो फाई आएगा, यानी इसका एक भी एलिमेंट इसके अंदर नहीं है तो ये फाई आएगा। अब अगर ऐसे दिया हुआ कि ए इंटरसेक्शन बी जो है वो फाई है, इसका मतलब क्या है कि ए और बी में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, कोई भी कॉमन एलिमेंट अगर ए बी में नहीं है तो ए माइनस बी में से माइनस ही नहीं होगा। ए में से हम माइनस किस में से करना है, ए में से, तो ए में से कुछ घटेगा ही नहीं, कुछ निकलेगा ही नहीं, तो ए का ए आएगा। ऐसे ही इस केस में अगर हम देखेंगे तो बी माइनस ए आएगा B. A union B is equal to A intersection B. अगर दो सेट्स का यूनियन और इंटरसेक्शन अगर बराबर है तो इसका मतलब है कि दोनों सेट्स बराबर हैं। अगर दोनों सेट बराबर हैं तो ए यूनियन बी क्या आएगा, वो भी ए लिख लो या बी लिख लो। ए भी हमारा वन टू थ्री, बी भी हमारा वन टू थ्री, तो ए यूनियन बी क्या आएगा वन टू थ्री, दोनों के एलिमेंट यही है। ए इंटरसेक्शन बी क्या आएगा, ये देखो वन टू थ्री, क्योंकि ये दोनों में कॉमन है। तो इस केस में अगर ए और बी बराबर है तो ए यूनियन बी और ए इंटरसेक्शन बी बराबर होंगे।
अगर A union B phi है, A union B phi, A union B phi का मतलब सिंपल सी बात, हम दोनों को इकट्ठा करके करते हैं। यूनियन का मतलब क्या है, दोनों को इकट्ठा करना। दोनों को इकट्ठा करने पे फाई हो रहा है तो उसका मतलब क्या है, ए भी खाली पड़ा था, बी भी खाली पड़ा था, यानी ए भी फाई है और बी भी फाई है।
प्रूव करना है ये कि यदि ए इंटरसेक्शन बी फाई है तो ए जो है वो सबसेट है बी कॉम्प्लीमेंट का। ए और बी में क्या हम पता चला कि दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। यदि x belong करता है ए से तो x belong नहीं करेगा बी में, तभी तो फाई आएगा। कोई भी एलिमेंट अगर ए के अंदर है वो एलिमेंट बी के अंदर नहीं हो सकता। Let x belongs to A, that's why x not belongs to B। अब x B के अंदर बिलोंग नहीं करता, x क्या है, B के अंदर बिलोंग नहीं करता। अगर हम इसका कॉम्प्लीमेंट निकाले B complement, तो x तो बिलोंग करेगा। हमने प्रॉपर्टी बताई थी, याद करो उसको, कि अगर x B के अंदर नहीं आता है तो B complement के अंदर x आएगा। क्लियर है? आप रिमाइंड करना, पीछे का देखना, अगर यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा तो पीछे का एक बार थोड़ा दोबारा रिकैप कर लीजिए। हमने बताया था कि यदि x A के अंदर आता है और दोनों में इंटरसेक्शन का फाई है तो x B के अंदर नहीं आएगा, क्योंकि कॉमन होगा ही नहीं। अगर दोनों में x आता तो हमारा रिजल्ट x आता, लेकिन वो दोनों में है ही नहीं, तो हमारा दोनों का रिजल्ट क्या आ रहा है, फाई आ रहा है। तो x और जो है वो b के अंदर नहीं है। अब जो चीज़ b के अंदर नहीं है वो b complement में होती है। अब जैसे x belong करता है a से, लेकिन x belong नहीं करेगा a complement से, क्योंकि उसमें यूनिवर्सल सेट में से हम a को हटा देते हैं। जब a को हटा दिया तो आपने x को भी हटा दिया, तो कैसे लाई करेगा उसमें। तो वैसे ही अगर x belong नहीं करता है b में, लेकिन यूनिवर्सल सेट में से जब हम b को हटा देंगे तो x तो बचा रहेगा, तो x तो b complement में लाई करेगा। B complement का मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल सेट माइनस b। हमने b को हटा दिया, जिसके अंदर x था ही नहीं, हमने उसको हटाया, तो इसके अंदर तो x है, यूनिवर्सल सेट के अंदर तो x है। तो इससे पता चला कि x belongs to x belongs to A, तो x belong नहीं करेगा B से, लेकिन x belong करेगा B complement से। अब x A में भी आता है, x B complement में भी आता है, इसका मतलब क्या है कि जो A है वो सबसेट है B complement का। भाई x A में भी आया, x B complement में भी आया, A में भी आया, B complement में भी आया, यानी दोनों में वो चीज आती है, दोनों में वो चीज आती है, तो A is a subset of B complement. हमें प्रूव करना है कि A intersection B जो है वो सबसेट है A का और ये सबसेट है A union B का। अब हमें क्या पता है कि A intersection B में वो एलिमेंट होते हैं जो दोनों में कॉमन होंगे, वो A के अंदर भी होता है और वो B के अंदर भी होता है। तो इससे क्या पता चला कि वो A intersection B
Common element of A and B होते हैं। हमने मान लिया कि x belong करता है A intersection B से, तो इसका मतलब क्या है, x A से भी बिलोंग करेगा और x B से भी बिलोंग करेगा। अब जब इन दोनों के कॉमन एलिमेंट A B के मतलब A और B के दोनों के कॉमन एलिमेंट आते हैं इसके अंदर, तो A के तो एलिमेंट आई, तो A तो उससे बड़ा सेट हो गया। तो जब x में A आ रहा है तो x intersection A intersection B में भी आ रहा है, तो इससे क्लियर हो गया कि A intersection B जो है वो सबसेट है A का, कि A के अंदर तो x आएगा आएगा, अगर वो एलिमेंट A intersection B में आता है तो वो एलिमेंट A के अंदर आएगा ही आएगा। तो ये फर्स्ट पार्ट आपका प्रूव हो गया। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं। A जो है उसके अंदर x आया था, तो A union B में x आएगा या नहीं आएगा? यस, A union B में भी x belong करेगा, क्योंकि उसके अंदर A के एलिमेंट तो हैं ही, लेकिन साथ साथ B के ही भी हैं। यानी A union B क्या है? All elements of A and B. इसके अंदर A के भी आएंगे और B के भी आएंगे, तो ये भी A जो है वो सबसेट है A union B का। तो ये चीज़ हमारी प्रूव हो गई। हमें प्रूव करना है कि A और B का डिफरेंस इंटरसेक्शन B और A का डिफरेंस वो फाइव है। अब हम एज्यूम करते हैं कि जो x element है वो A के अंदर है। अगर x element A के अंदर है और B के अंदर x element नहीं है, हमने एज्यूम किया ये कि जो सिर्फ x के अंदर हो और B के अंदर ना हो, तो अब a minus B में अगर आप देखेंगे x belong करेगा या नहीं करेगा? यस, बिलोंग करेगा, क्योंकि इसके अंदर A वाले तो एलिमेंट हैं पर वो B में नहीं है, B वाले एलिमेंट इसके अंदर नहीं है, B वालों को हमने हटा दिया, सिर्फ A और A के एलिमेंट है और उसमें से हमने B वालों को हटा दिया। तो यानी X है लेकिन इसमें B में तो ये नहीं आता, तो X तो रहेगा ही रहेगा, तो X element इसके अंदर रहेगा। अब दूसरी तरफ से देखते हैं कि B minus A, क्या इसके अंदर X belong करता है? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि B के अंदर X नहीं आता, B के अंदर X आता ही नहीं, तो B minus A में X कहां से आ जाएगा? तो होगा, हो ही नहीं सकता। तो ये चीज है कि x belong करता है a minus B से, पर x belong नहीं करता b minus A से। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब x एक में है और एक में नहीं है तो उन दोनों का इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा? फाई। एक्स इसके अंदर तो है पर एक्स इसके अंदर नहीं है, इन दोनों के अंदर यानी कॉमन कुछ भी नहीं है, तो कॉमन कुछ भी नहीं है तो इनका इंटरसेक्शन आएगा फाई। नल सेट। हमें प्रूव करना है कि ये टर्म इस टर्म के बराबर है। हमने एज्यूम कर लिया कि इस टर्म के अंदर x आता है, कि x belong करता है A intersection B minus C में। इंटरसेक्शन बीच में है तो वो इसमें भी आएगा और इस टर्म में भी आएगा। जब इस टर्म में आएगा तो इसका मतलब क्या हुआ, ये हमने एज्यूम किया x belong करता है a से और x belong करता है b minus सी से। अब x b minus सी में आता है, इसका मतलब क्या है कि x b में तो होगा लेकिन वो c में नहीं होगा, तभी तो वो मेंबर b minus सी का है। b minus सी का मेंबर कब होगा? जब वो b में हो और c में ना हो। तो इससे क्या पता चला कि वो x जो है वो b में तो है लेकिन x जो है वो c में नहीं है। अब हम लेते हैं दूसरी साइड की टर्म। अब a intersection b में बात करते हैं, क्या इसमें x आएगा? जब हमें पता है x के अंदर a है, a के अंदर x है और हमें भी पता है b के अंदर भी x है, तो x belong करेगा a intersection b से, यानी इस टर्म में तो x आएगा। अब बात करते हैं a intersection b minus c, क्या इसमें x belong करेगा? इस टर्म के अंदर भी x belong करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि a intersection b के अंदर तो x है लेकिन जो c है उसके अंदर x नहीं है, तो c के एलिमेंट हम हटा देंगे तो x आएगा। यानी अगर ये x इसमें आता है तो ये x इसमें भी आएगा, अगर कोई एलिमेंट इसमें आया तो इसमें भी आएगा। तो हमारी हेंस प्रूव्ड, तो ये थ्योरम हमारी प्रूव हो गई है।
उम्मीद करता हूं आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके अभी भी कुछ डाउट हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन तक भी ये यूज़फुल चीज़ें पहुंचती रहें। Thank you for watching the video.